Hello sir, welcome to my YouTube channel SP Choudhary nursing officer. Friends, आज अपन लेके आए हैं टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि विद रेशनल डिस्कस करने वाले हैं। और ऐसा वीडियो है फ्रेंड्स की हर एक टॉपिक को आप अच्छे से क्लियर करवाएंगे। टेन क्वेश्चन है, थोड़ा लेंथी हो सकता है एक्सप्लेन करने में, तो फर्स्ट से लेके एंड तक हमारे साथ जुड़े रहे और देखिए कि ऐसे वीडियो आपको नेक्स्ट टाइम चाहिए, क्योंकि कमेंट बॉक्स के अंदर आपको इसका रिप्लाई जरूर देना है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इसका प्रीवियस वीडियो हाइपर सेंसिटिविटी से रिलेटेड जो वीडियो बनाया था उसके लिए आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे का जो क्वेश्चन रखा था वो था which of the immunoglobulin is activate in cytotoxic hypersensitivity reaction. कौन से टाइप का आईजी है, इम्यूनोग्लोबुलिन है जो साइटोटॉक्सिक हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन के अंदर एक्टिवेट होता है। तो ये फ्रेंड्स साइटोटॉक्सिक हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन आई सेकंड टाइप की हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन है। मैंने ए सी I D आपको बताया था, A allergic hypersensitivity reaction, C cytotoxic hypersensitivity reaction, ऐसे करके आपको निमोनिक बताया था। उसके हिसाब से साइटोटॉक्सिक हाइपरसेंसिटिविटी जो रिएक्शन होती है ये फोर टाइप्स की होती है। तो ये सेकंड टाइप की हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन है। इसके अंदर कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन मोस्टली एक्टिवेट होता है, तो उसमें ऑप्शन ए में दिया था फ्रेंड्स आपको immunoglobulin G and immunoglobulin M, तो उसका राइट आंसर फ्रेंड्स ए जाता है। इम्यूनोग्लोबुलिन जी एंड इम्यूनोग्लोबुलिन जो एम है is activate in cytotoxic hypersensitivity reaction mostly. Okay friend, तो उसका राइट आंसर जाता है ए। तो फ्रेंड्स बिना टाइम खराब करे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर इस वीडियो में आप नए हैं, हमारे चैनल पे नए हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और आपको लग रहा है कि वीडियो फिजूल का है तो आप अभी भी वीडियो को पॉज कर सकते हो, अपना टाइम प्लीज खराब ना करें। अगर अच्छा लग रहा है तो एक बार कोशिश करके देखें दो एक क्वेश्चन तक की कैसा आपको वीडियो लगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम खराब करे इस वीडियो को। इसका वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। An infant to receive thyroxine sodium 0.35 mg once a day orally. The medication is available elixir from 0.25 mg per ml. How much elixir should the nurse administer? तो फ्रेंड्स एक जो है इन्फेंट है वो रिसीव कर रहा है थायरोक्सिन सोडियम, उसको देना है orally 0.35 mg per day orally देना है मेडिकेशन। और जो इलेक्सर फॉर्म है अपने पास अवेलेबल है वो है 0.25 mg पर ml है। तो फ्रेंड्स आपको ध्यान ये रखना है कि अवेलेबल कितनी है और देनी कितनी है, ये अपने को ध्यान रखना है। ये ml के अंदर है, वन ml के अंदर टू फाइव एम जी है, तो जो कितना है वो नर्स एडमिनिस्टर करेगी थायरोक्सिन सोडियम। इसका फ्रेंड्स ऑप्शन देखते हैं पहले। Option A 2.4 M L, option B 1.4 M L, option C 1.0 M L, option D 1.3 M L. तो फ्रेंड्स इसका एक अच्छा सा सूत्र होता है, फॉर्मूला होता है, उसकी बात करते हैं, उसके हिसाब से अपन इसको निकालेंगे तो दो सेकंड का काम है। ओके फ्रेंड, तो ये है ऑप्शन फॉर्मूला है डिजायर्ड डोज बटे available dose into M L. Friends desired dose होती है जो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है, जैसे कि अपने पास ये 0.35 है और अवेलेबल डोज के अंदर आता है फ्रेंड्स जो कि अपने पास अवेलेबल है कितने एम एल के अंदर कितना एम जी है, 0.25 है और एम एल कितना है, 1 एम एल के अंदर इसने दे रखा है टू जीरो पॉइंट टू फाइव है। तो इसके हिसाब से अपन इसको अगर मल्टीप्लाई करके देखते हैं, यानी डिजायर्ड डोज है 0.35, अवेलेबल डोज है 0.25 और है 1 एम एल के अंदर। इसको अगर करेंगे तो अपना राइट आंसर जाएगा 1.4 एम एल, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, आप इसको करेक्ट करके देख सकते हो। तो राइट आंसर जा रहा है ऑप्शन बी 1.4 एम एल जो नर्स है वो एडमिनिस्टर करेगी थायरोक्सिन सोडियम इन्फेंट को। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड है friends, acidic medium of vagina are maintained by, जो वेजाइना का एसिडिक मीडियम होता है वो किसकी द्वारा मेंटेन किया जाता है? Option A E coli, option B staphylococci, option C trichomonas vaginalis, option D Doderlein bacilli. तो फ्रेंड्स जो एसिडिक मीडियम होता है वेजाइना का वो मेंटेन किया जाता है डोडरलिन बेसिलाई के द्वारा, क्योंकि फ्रेंड्स जो डोडरलिन बेसिलाई होता है ये क्या करता है, जो अपनी फैट होती है, फैटी टिश्यू यानी जो लेयर होती है वेजाइना की, उसके अंदर जो ग्लूकोज स्टोर होता है उसको लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट कर देता है। और जो लैक्टिक एसिड होता है ये वेजाइना के अंदर है एसिडिक मीडियम मेंटेन करके रखता है ड्यूरिंग प्यूबर्टी। और जो मीनोपोज का टाइम आता है तो फ्रेंड्स जो वहाँ पे जो डोडरलिन बेसिलाई है ये कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि डोडरलिन बेसिलाई उसी की प्रेजेंस में रहता है जब एस्ट्रोजन प्रॉपर होता है। अगर एस्ट्रोजन बॉडी के अंदर है प्रॉपर तो डोडरलिन बेसिलाई वहाँ मोस्टली प्रेजेंट होता है और ये ग्लूकोज को लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट कर देता है। और इस टाइम मेनोपॉज के जब टाइम होता है तो एस्ट्रोजन की कमी होती है। अपन देखते हैं कि मेनोपॉज के अंदर एस्ट्रोजन की डेफिशिएंसी की वजह से ऑस्टियोपोरोसिस कंडीशन फीमेल के अंदर मोस्टली देखने को मिलती है। और इसको रिकवर करने के लिए अपन एस्ट्रोजन थेरेपी यानी हार्मोनल जो थेरेपी देते हैं वो फीमेल को देते हैं, ताकि जो है वो ऑस्टियोपोरोसिस जैसी और बहुत सारी जो कंडीशंस होती हैं वो अपने को ना देखने को मिले। तो डोडरलिन बेसिलाई मेनोपॉज के अंदर जो है ये काम नहीं करता, क्योंकि वहाँ प्रॉपर नहीं तो ग्लूकोज रहता है, इलास्टिसिटी वेजाइना के अंदर रहती नहीं है, वहाँ पे फैटी टिश्यू रहते नहीं है, ड्राई हो जाती है वेजाइना। और वहाँ पे जो है ग्लूकोज को लैक्टिक एसिड में करने कन्वर्ट करने वाले डोडरलिन बेसिलाई भी नहीं होते जो कि एसिडिक मीडियम मेंटेन करते हैं। तो मेनोपॉज के अंदर जो है वो वेजाइना का जो टेम्परे सॉरी पीएच होता है वो हो जाता है एल्केलाइन, जिसकी वजह से इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन मोस्टली उस टाइम देखने को मिलते हैं, अपने को सुनने में आए होंगे। तो फ्रेंड डोडरलिन बेसिलाई है ये प्रेजेंट है या नहीं है ये डिपेंड करता है एस्ट्रोजन की प्रेजेंस है या नहीं है। एस्ट्रोजन प्रेजेंट है तो डोडरलिन बेसिलाई मोस्टली प्रेजेंट होता है। और फ्रेंड्स ऑस्टियोपोरोसिस जैसी कंडीशन है इसके अंदर एस्ट्रोजन की कमी होती है तो वहाँ डोडरलिन बेसिलाई नहीं होता। फ्रेंड्स वीडियो लंबा हो सकता है, आपको फर्स्ट से लेके पूरी थ्योरेटिकल क्लियर करने के लिए इसके साथ में हमारे साथ जुड़े रहना होगा। ओके फ्रेंड्स, अब उसके ऑप्शन की बात कर लेते हैं। ए की फ्रेंड्स ई कोलाई है, ये क्या है, इसको बोलते हैं इक्चेरिया कोलाई। ये क्या हो है, नॉर्मली लाइव रहता है इंटेस्टाइन के अंदर, अपनी इंटेस्टाइन होती है फ्रेंड्स, उसके अंदर नॉर्मली प्रेजेंट होता है, हार्मलेस होता है, कोई भी हार्म अपने को नहीं पहुंचाता है डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर। हेल्थी पर्सन होता है, इसके अंदर ये जो जीआई ट्रैक है उसको खुद हेल्थी रखने में अपना हेल्प करता है। और ये अपना जो है ये इसका अपोजिट रोल भी करता है, क्योंकि अगर अपन contaminated food and water consume तो कॉज करता है ये डायरिया। अगर कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर अपन ले लेते हैं तो ये डायरिया कॉज करवा सकता है इक्चेरिया कोलाई। नहीं तो अपने जो नॉर्मल है इंटेस्टाइनल फ्लोरा होता है, कोई इसका डेंजरियस साइड इफेक्ट कुछ खराब नहीं करता। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए बात करते हैं स्टेफाइलोकोकस की। स्टेफाइलोकोकाई की। स्टेफाइलोकोकाई क्या होता है फ्रेंड्स, ये ग्राम पॉजिटिव होता है और स्पाइरिकल शेप का होता है। स्पाइरिकल है, ये आपको मैंने बताया था। कोकाई है ये किस टाइप का होता है, बेसिलाई है वो किस टाइप का होता है, इसकी शेप के बारे में आपको बताया था, मैंने प्रीवियस वीडियो में बता दिया है इसके बारे में। अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके वहां आप वीडियो देख सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स इस टेन क्वेश्चनों को अपन डिस्कस करेंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, क्योंकि अपने को राइट आंसर की बात नहीं करनी, यहाँ पे चारों ऑप्शन को क्लियर करवाना है तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो रहा है। आप वहां जाके इस वीडियो को और जो दूसरा वीडियो है उसको देख सकते हो। और जो स्टेफाइलोकोकाई होता है फ्रेंड्स, ये एरोबिक एंड एन एरोबिक होता है। एरोबिक एंड एरोबिक क्या होता है फ्रेंड्स, इस जो है staphylococci presence of oxygen and absence of oxygen की दोनों की प्रेजेंस के अंदर ये ग्रो कर सकता है, रह सकता है। ये क्या होता है, नॉर्मली जो स्किन होती है और नोज होता है इसके अंदर प्रेजेंट होता है, कोई भी एबनॉर्मलिटी ये प्रेजेंट नहीं करवाता करवाता है थोड़ी बहुत कोई इंटरेस्ट जो अपने आउटर लेयर होती है स्किन की, उसका इन्फेक्शन नॉर्मली कॉज करवा सकता है इफ एनी एबनॉर्मल कंडीशन, नहीं तो ये बिल्कुल से कोई हार्मफुल नहीं होता। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड टेको ट्रेकोमोनियस वेजानिलिस। ट्रेकोमोनियस वेजानिलिस जो होता है फ्रेंड्स, ये क्या होता है, ये होता है सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शियस डिजीज होती है जो कि पैरासाइट के द्वारा कोज करवाई जाती है। ये सेक्सुअल डिजीज होती है, ट्रांसमिटेड डिजीज, जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन के अंदर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और ये मोस्टली देखने हैं देखने को मिलता है friends, mostly seen in multiple sex partner without use of condom. जो मल्टीपल सेक्स पार्टनर होता है फ्रेंड्स, जो वो जो कंडोम का यूज में नहीं ले रहा है, उसमें ये जो डिजीज है सेपरेट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। और इसके अंदर जो क्या होता है, जो वेजाइना होती है फ्रेंड्स, उसके थ्रू है जो सिक्रेशन होते हैं वो फाउली स्मेल आती है, उसके अंदर फाउली स्मेल वाला डिस्चार्ज होता है। और जेनाइटल जो ऑर्गन होता है वहाँ पे इचिंग होती है और पेनफुल यूरिनेशन देखने को मिलता है। और फ्रेंड्स ट्रैकोमोनास वेजाइनलिस जो होता है, इसके मेल के अंदर कोई साइन एंड सिम्टम इसमें देखने को नहीं मिलते। और फीमेल के अंदर अगर प्रेग्नेंट फीमेल है तो उसमें प्रीमेच्योर डिलीवरी होने की चांसेस इसमें देखने को मिल सकते हैं। कंफर्म नहीं है फ्रेंड्स, अपने हैं एक वे लेके चलते हैं कि इसके अंदर ऐसा हो सकता है, साइंटिफिकली ऐसा प्रूव नहीं होता है कुछ भी। जो बात करेंगे तो अपन क्लियर करेंगे कि इसमें ऐसा ऐसा हो सकता है। ओके, तो ये हो गया फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात कर लेते हैं। Which of the following structure आज prevent of skin water loss. कौन सी स्ट्रक्चर है फ्रेंड्स जो स्किन से वाटर लॉस होने को बचाती है, यानी वेपोराइजेशन जैसा होता है, आपने सुना होगा, वो है ये कौन सी जो स्किन को वाटर लॉस होने से बचाती है। Option A melanin, option B keratin, option C carotene, option D collagen. Friends आपने सुना होगा केरोटीन नाम की एक प्रोटीन होती है जो कि होती है स्किन के अंदर, हेयर के अंदर और नेल के अंदर, ये मोस्टली तीनों के अंदर प्रेजेंट होती है। इसका काम क्या होता है फ्रेंड्स, ये इनको स्ट्रॉन्ग बनाती है एक तो, और इसको जो है मेंटेन करके रखती है। और ये जो कवरिंग होती है स्किन की, स्किन की आउटरमोस्ट कवरिंग होती है एपिथेलियम कवरिंग, ये कवर होती है केराटिन प्रोटीन से, जो कि बॉडी के सेल्स टिश्यू के जो फ्लूइड है उसको वेपराइज होने से उसको बचाती है, वाटर लॉस को बचाती है स्किन से। तो केराटिन प्रोटीन वहां इसमें काम आती है। और हेयर्स और नेल में भी ये रिस्पॉन्सिबल होता है, इनकी स्ट्रक्चर है इसको मेंटेन करके रखती है। और इसके जो मोस्टली जो इन तीनों के अंदर जो प्रेजेंट होती है वो केराटिन प्रोटीन होती है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स औरों के बारे में। ये मेलेनिन क्या है? ये है फ्रेंड्स जो है मेलेनिन है नेचुरल स्किन पिगमेंट है। स्किन पिगमेंट यानी स्किन को कलर प्रोवाइड करता है और यूज किसको करवाता है? हेयर होता है, स्किन होती है और आईज। हेयर, स्किन और आईज को कलर जो होता है वो डिपेंड करता है मेलेनिन की प्रेजेंस या एब्सेंस या इसके लेवल पे डिपेंड करता है कि पर्सन की आईज का कलर कैसा है, ब्राउनिश है, ब्लैक है, स्किन का कलर कैसा है, ब्लैक है या व्हाइट है, और हेयर व्हाइट है या ब्लैक है, ये डिपेंड करता है मेलेनिन पिगमेंट जो कि ह्यूमन बींग्स के अंदर मोस्टली प्रेजेंट होता है। और जो नहीं होता उसके अंदर जो नॉर्मल पर्सन होता है उसके अपोजिट जो है हेयर, स्किन और आईज का कलर देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स ऑप्शन सी की। ऑप्शन सी है फ्रेंड्स कैरोटीन्स क्या होती है? ये क्या होती है फ्रेंड्स, ये रेड ऑरेंज टाइप की कलर की होती है, रेड और ऑरेंज टाइप का पिगमेंट होता है। टेंशन नहीं लेना का फ्रेंड्स, ये अपने अंदर होता है, ये अपने अंदर बिल्कुल नहीं होता, अपने अंदर तो मेलेनिन होता है। कैरोटीन्स जो होते हैं ये होते हैं फ्रेंड्स प्लांट, प्लांट जो होते हैं, प्लांट जैसे फूड है, सॉरी अपने फ्रूट है और वेजिटेबल्स है, उसको कलर प्रोवाइड करती है, उसका जो कलर है वो डिपेंड करता है कैरोटीन्स के ऊपर। ये जो है पिगमेंट होता है प्लांट्स के अंदर, तो कैरोटीन्स के जो है फ्रूट और वेजिटेबल्स के कलर में हेल्पफुल होता है। अब बात कर लेते हैं कोलेजन। कोलेजन आपने सुना होगा फ्रेंड्स, कोलेजन फाइबर्स है, ये है, ये है most abundant protein in human body. Most abundant protein होती है फ्रेंड्स कोलेजन फाइबर। ये क्या करती है, बोन, मसल्स और स्किन और टेंडन्स जो होते हैं इसके जो है मेंटेन कर रखती है। It is the substance that hold the body together. ये बॉडी जो है उसको मेंटेन कर रखती है, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है अगर बोन ना हो तो अपने स्ट्रक्चर नहीं हो सकता। मसल्स जो है इसको मेंटेन कर रखती है बॉडी की पोस्चर को, और स्किन है कवर कर रखती है, और टेंडन है ये भी इसमें हेल्प करता है। तो ये करता है बॉडी को मेंटेन करने का काम करते हैं कोलेजन। ओके फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर है friends, what is the most serious complication of meningitis in young children? Young children है फ्रेंड्स एक, उसके अंदर मेनिंजाइटिस के कारण कौन सा कॉम्प्लिकेशन सीरियसली देखने को मिलता है? फ्रेंड्स क्वेश्चन को अपने को ध्यान से पढ़ना है, टाइम लग जाए बेसिकली कोई दिक्कत नहीं, आप वीडियो को पॉज कर सकते हो, वीडियो को दोबारा देख सकते हो। बाकी क्वेश्चन जो ऐसा है आपको समझ आ गया तो दोबारा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सीरियस कॉम्प्लिकेशन कौन सा देखने को मिलता है यंग चिल्ड्रन चिल्ड्रन के अंदर अगर वो मेनिंजाइटिस से ग्रसित है? Option A communicating hydrocephalus, option B peripheral circulatory collapse, option C blindness, option D epilepsy. तो फ्रेंड्स सीरियस कॉम्प्लिकेशन जो होता है मेनिंजाइटिस का वो होता है option A is right answer, communicating hydrocephalus. अब बताते हैं फ्रेंड्स मेनिंजाइटिस क्या है। मेनिंजाइटिस होती है फ्रेंड्स मेनिंजेस जो लेयर होती है सेंट्रल नर्वस सिस्टम की, जो स्पाइनल कॉर्ड स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन को कवर करती है, उसका इन्फ्लामेशन इन्फेक्शन हो जाता है, उसको बोलते हैं मेनिंजाइटिस। उसके कारण जो है वो कौन सी सीरियस कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलती है, वह कम्युनिकेटिंग हाइड्रोसिफेलस। कम्युनिकेटिंग हाइड्रोसिफेलस के अंदर क्या होता है फ्रेंड्स, जो ब्रेन के अंदर जो सीएसएफ होता है उसके फ्लो में ब्लॉकेज आ जाता है, उसकी रुकावट आ जाती है, जिसकी वजह से जो है सीएसएफ वहां एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाता है। और वो जो है जो हाइड्रोसिफेलस का मतलब होता है फ्रेंड्स इनलार्जमेंट ऑफ हैंड, जो सिर है सिर का साइज बढ़ जाता है और कम्युनिकेटिंग होता है फ्रेंड्स, उसका कम्युनिकेशन है जो सर्कुलेशन है उसके अंदर एबनॉर्मलिटी आने की वजह से कम्युनिकेटिंग हाइड्रोसिफेलस देखने को मिलता है मेनिंजाइटिस के अंदर। ओके फ्रेंड, अब बात कर लेते हैं अपन कम्युनिकेटिंग हाइड्रोसिफेलस के अंदर होता क्या है। इसके अंदर जो है फ्रेंड्स आपको इमेज के थ्रू दिखाते हैं, ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स इमेज, इस इमेज में आपको दे रखा है, ये है फ्रेंड्स लेटरल वेंट्रिकल्स, जो कि फर्स्ट और सेकंड वेंट्रिकल्स होते हैं, ये लेटरल होते हैं, यहाँ एक इस साइड में होता है, एक इस साइड में होता है। ये थर्ड वेंट्रिकल्स है और ये फोर्थ वेंट्रिकल्स है। इन तीनों को जोड़ने के लिए फ्रेंड्स फर्स्ट सेकंड और थर्ड वेंट्रिकल, फर्स्ट लेटरल वेंट्रिकल्स है इसको और थर्ड वेंट्रिकल्स को जोड़ने के लिए फोरामेन ऑफ मुनरो होता है, और थर्ड वेंट्रिकल और फोर्थ वेंट्रिकल को जोड़ने के लिए एक्विडक्ट और सिल्वियस होता है। तो फ्रेंड्स इनके क्या होता है, जो ये फ्लो होता है ये यहाँ से सीएसएफ आता है, आप यहाँ से इमेज से देख सकते हो, ऐसे करके सीएसएफ आता है और यहाँ से ऐसे होके ये ड्रेन होके चला जाता है फोरामेन ऑफ लुस्का। फ्रेंड्स आप फोरामेन ऑफ लुस्का देख सकते हो और ये फोरामेन ऑफ मैगेंडी, ये क्या होता है फ्रेंड्स फोर्थ वेंट्रिकल्स होता है, इसके नीचे होता है। जैसे दो ऐसे फोर्थ वेंट्रिकल आया और इसके ऐसे होता है फ्रेंड्स, यहाँ होती है दो फोरामेन ऑफ लुस्का और बीच में होता है फोरामेन ऑफ मैगेंडी। तो फोरामेन ऑफ ऐसे सीएसएफ आके फोरामेन ऑफ लुस्का से है वो वापस एब्जॉर्ब होके वापस चला जाता है और ऐसे सर्कुलेशन एक वे के अंदर यहाँ सर्कुलेट होता रहता है। अगर इस फ्लो के अंदर है जो ब्लॉकेज आ गया है, कम्युनिकेशन में कोई बाधा आ रही है, तो वो क्या होता है सीएसएफ फ्रेंड्स यहाँ एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे जो है हाइड्रोसिफेलस, कम्युनिकेटिंग हाइड्रोसिफेलस अपन बोलेंगे उसको, वो कंडीशन इसमें देखने को मिलेगी। ओके फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। क्वेश्चन नंबर फाइव है friends, how much kilo calorie intake of one year old child require per day. एक एक साल का बच्चा है फ्रेंड्स, उसको कितने किलो कैलोरी जो है उसकी रिक्वायरमेंट होती है पर डे। ऑप्शन ए है 1500 kilo calorie per day, option B है 1000 kilo calorie per day, option C है 800 kilo calorie per day, option D है 1200 kilo calorie per day. Friends एक साल का बच्चा है तो एक साल के बच्चे को जो है रिक्वायरमेंट होती है per day 1000 M L kilo calorie per day. ये जो है बी आंसर जो है इसका राइट आंसर जाता है 1000 kilo calorie per day requirement होती है एनर्जी की एक साल के बच्चे को एक दिन के अंदर। ओके फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्स है which body chemicals are decrease in depression. Friend depression condition क्या होती है, जिसके अंदर जो पर्सन है वो अपना जो मोमेंट है, अपने फंक्शन है, जो डेली लाइफ एक्टिविटीज है उसको क्या है कम कर देता है, जो फीलिंग होती है उसको भी कम कर देता है, और वो जो एक्साइटेबिलिटी, जो डिजायरेबल फीलिंग फीलिंग या जो फीलिंग ऑफ प्लेजरेबल होती है वो उसमें कम हो जाती है। उसके अंदर कौन सा बॉडी का केमिकल्स होता है फ्रेंड्स, बहुत सारे बॉडी के अंदर केमिकल्स होते हैं, जैसे आपको चारों का नाम दे रखा है, इनमें से कौन सा कम हो जाता है जिसकी वजह से अपने को डिप्रेशन वाली कंडीशन देखने को मिलती है। ऑप्शन ए है गाबा, ऑप्शन बी है एसिटाइलकोलिन, ऑप्शन डी सी है डोपामिन, ऑप्शन डी है फाइव एच टी। तो फ्रेंड्स इसके अपन डिटेल से बात करते हैं तो अपना इसका राइट आंसर जो जाता है जो डिप्रेशन के अंदर कम देखने को मिलता है वो है friends option D is right answer five H T. ये होता क्या है फ्रेंड्स, ये होता है five hydroxy tryptamine. Five hydroxy tryptamine इसकी फुल फॉर्म होती है friends. Option D is right answer. Five hydroxy tryptamine decrease in depression. Depression के अंदर मोस्टली ये डिक्रीज देखने को मिलता है। <clears throat> Sorry, okay, आगे देखते हैं इसके और ऑप्शन के बारे में। गाबा क्या होता है फ्रेंड्स, गाबा होता है friends gamma amino gamma amino butyric acid, gamma amino butyric acid ये गाबा की फुल फॉर्म होती है। ये क्या करता है फ्रेंड्स, चीफ इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर होता है सीएनएस का, सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है फ्रेंड्स सीएनएस, जिसके अंदर brain and spinal cord include करते हैं। इसका क्या है इनहिबिटरी जो है न्यूरोट्रांसमीटर होता है ये जो गाबा होता है। ये क्या करता है फ्रेंड्स, ये जो न्यूरोनल एक्साइटेबिलिटी होती है उसको कम करने का काम करता है। कोई भी पर्सन है जिसकी न्यूरोनल एक्साइटेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ी हुई है तो ब्रेन्स क्या करता है उसको कंपनसेट करने के लिए गाबा को सिक्रेट करता है, जो कि न्यूरो है वो क्या करता है, इसको इनिबिट करके जो न्यूरोनल एक्साइटेबिलिटी है उसको कम करके मेंटेनेंस करने का काम करता है। ओके फ्रेंड्स, अब बात करते हैं एसिटाइल कोलिन। एसिटाइल कोलिन के बारे में बात करते हैं। ये है फ्रेंड्स केमिकल मैसेंजर है, केमिकल मैसेंजर है ये भी रिलेटेड टू नर्व सेल। ये क्या करता है, नर्व सेल जो है उसका सिग्नल्स है वो अदर सेल को भेजता है। एसिटाइल कोलिन जो है जो क्या करता है, नर्व सेल्स है उसका सिग्नल अदर जो सेल्स होती है बॉडी की उसको भेजता है। उसके अंदर क्या क्या आता है, न्यूरॉन्स आता है, मसल सेल आती है और जो ग्लैंड सेल आती है वो इसके अंदर आती है। ओके फ्रेंड्स, तो अब देखते हैं एस, जो एसिटाइल कोलिन है इसकी कमी की वजह से फ्रेंड्स माइस्थेनिया ग्रेविस नाम की आपने डिजीज सुनी होगी, वो मोस्टली इसकी वजह से होता है। फ्रेंड्स माइस्थेनिया ग्रेविस तो अल्जाइमर डिजीज की डेफिशिएंसी से होता ही होता है, ये लीड टू कॉज करता है अल्जाइमर डिजीज, क्योंकि फ्रेंड्स बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है अल्जाइमर डिजीज है किसकी कमी से होता है या एसिटाइल डेफिशिएंसी की वजह से कौन सा अपना डिजीज देखने को मिलता है, तो अल्जाइमर डिजीज मोस्टली इसमें डेफिशिएंसी ऑफ एसिटाइल कोलिन देखने को मिलती है। ओके फ्रेंड्स, बात करते हैं डोपामिन की। डोपामिन क्या करता है फ्रेंड्स, ये ऐसा है जो हार्मोन्स की तरह भी काम करता है और न्यूरोट्रांसमीटर की तरह भी काम करता है डोपामिन। ये क्या करता है फ्रेंड्स, ये जो है ट्रांसफर प्ले रोल करता है ब्रेन एंड बॉडी के अंदर जो है वो मोस्टली इसका रोल होता है। ये क्या है, feel of pleasurable, pleasurable feeling के लिए, अच्छी फीलिंग लाने के लिए, खुशी वाला माहौल बनाने के लिए डोपामिन का सीक्रेट होना बहुत जरूरी है। आपने सुना होगा फ्रेंड्स पार्किंसन नाम की एक डिजीज होती है जिसके अंदर डोपामिन की कमी हो जाती है और इसके अंदर पर्सन खुश भी नहीं रह पाता और इसकी जो बॉडी मूवमेंट है, इनवॉलेंट्री वॉलेंट्री जो भी मूवमेंट है वो सब के सब एस वेस हो जाते हैं, नॉर्मल नहीं रह पाते। तो due to deficiency of dopamine cause Parkinson disease, और इसके अंदर है डिस्टोनिया देखने को मिलता है। पार्किंसन डिजीज के अंदर आपने देखा होगा friends involuntary body body movement होता है, पोस्चर चेंज हो जाती है, तो वहां डिस्टोनिया कंडीशन देखने को मिलती है डोपामिन की वजह से। और डोपामिन जो होता है हार्मोन्स और न्यूरोट्रांसमीटर दोनों की तरह रोल प्ले करता है। ओके फ्रेंड, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। Inhibin is secreted by, sorry, inhibin जो है ये किसके द्वारा सीक्रेट होता है? अब फ्रेंड्स इसके पहले ऑप्शन की बात कर लेते हैं। Option A corpus luteum, option B Leydig cell, option C surface epithelium, option D stroma. तो फ्रेंड्स इनहिबिन होता है, ये होता क्या है, अभी इसके पहले तो राइट आंसर की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, बाद में इसकी जो है डिटेल से अपन देखते हैं इनहिबिन क्या होता है, कैसे होता है, कहाँ होता है, क्यों होता है, कब होता है। तो फ्रेंड्स इनहिबिन जो है ये सिक्रेटेड होता है कॉर्पस ल्यूटियम के द्वारा। ऑप्शन के हिसाब से अपने को राइट माना है फ्रेंड्स, ऐसे तो इनहिबिन हो सकता है इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सीक्रेट किसी और से हो रहा हो, बाकी यहाँ ऑप्शन के अंदर कॉर्पस ल्यूटियम से इनहिबिन सीक्रेट होता है। राइट आंसर जाता है इसका ए। अब बात करते हैं इनहिबिन होता क्या है, क्यों ये कहाँ से ऐसे सीक्रेट कैसे होता है। तो फ्रेंड्स कॉर्पस ल्यूटियम होता है, ये क्या करता है, टू जो है इनहिबिन सीक्रेट करवाता है, टू हार्मोन सीक्रेट करवाता है। कौन सा?
एक होता है फ्रेंड्स इनिबिन ए, एक होता है इनिबिन बी। ये दोनों कॉर्पस ल्यूटियम सीक्रेट करवाता है। और करवाता किससे है? जो गोनाड्स होते हैं फ्रेंड्स, गोनाड्स जो होते हैं मेल या फीमेल के, ये डिपेंड नहीं कर रहा, जो गोनाड्स होते हैं वो सीक्रेट करवाते हैं अपने इनिबिन हार्मोन्स होता है इसको। और ये यहाँ अपने को क्वेश्चन में ये नहीं दिया कि ए है बी, तो अपने कॉर्पस ल्यूटियम ही मानना है। तो जो गोनाड्स होते हैं वो सीक्रेट कराते हैं इनिबिन को। और फ्रेंड्स इसके बारे में और देखते हैं ये क्या करता है फ्रेंड्स। इनिबिन जो है, ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है ये सीक्रेट करवाता है कब? जब अपन जो है कॉर्पस ल्यूटियम कब बनता है फ्रेंड्स, ये तो अपनी जाहिर सी बात है कि फर्टिलाइजेशन हो जाता है, उसके बाद में जो वेस्ट बनता है ओम का वेस्ट बचता है येलो कलर का, उसको कॉर्पस ल्यूटियम बोलते हैं। ये क्यों सीक्रेट करवाता है? ये क्या करता है फ्रेंड्स, जो सीक्रेट करवाएगा इनिबिन को, ये इनिबिन क्या करता है, एफएसएच के प्रोडक्शन को डिक्रीज करवाता है पिट्यूटरी के थ्रू, क्योंकि कॉर्पस ल्यूटियम अगर बना है तो जाहिर सी बात है अपने जो है प्रेग्नेंट हो चुकी है फीमेल, फर्टिलाइजेशन हो चुका है, उसके बाद अपने को एफएसएच की जरूरत नहीं होती फ्रेंड्स, क्योंकि एफएसएच जो है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स होता है। अगर अपने उस टाइम जो फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता है तो अपने को एफएसएच की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि नेक्स्ट जो प्रेगनेंसी जो सॉरी मेंस्ट्रुएशन साइकिल आने वाला है उसके अंदर जो ओम है उसके मैच्योर होने के लिए ग्राफियन फॉलिकल्स के लिए एफएसएच की रिक्वायरमेंट होती है। अगर फर्टिलाइजेशन हो सकता हो गया है तो नेक्स्ट टाइम उसको जो है मेंस्ट्रुएशन साइकिल आने के चांसेस नहीं है, तो अपने को एफएसएच की भी जरूरत उस टाइम नहीं पड़ती, क्योंकि ग्राफियन फॉलिकल्स को मैच्योर करवा के क्या करवाना है अकेले। तो जो है ये that inhibit the FSH production by the pituitary gland, pituitary gland के द्वारा है ये एफएसएच के वर्क को कम करवा देती है जो इनिबिन के थ्रू। ओके फ्रेंड, अब बात कर लेते हैं ये टाइप्स के बारे में। जो इनिबिन ए होता है फ्रेंड्स, ये मोस्टली जो है ये प्राइमरी प्रोडक्ट होता है, ये कॉर्पस ल्यूटियम से ही सीक्रेट होता है, कॉर्पस ल्यूटियम होता है, इससे इनिबिन ए सीक्रेट होता है। अब इनिबिन बी के बारे में देखते हैं फ्रेंड्स। इनिबिन बी क्या होता है, ये सीक्रेट होता है, ओवेरी होती है, ओवेरियन ये होता है, ओवेरियन जो ग्रेनुलेसा होती है फ्रेंड्स उसके थ्रू इनिबिन बी सीक्रेट होता है। ये था फ्रेंड्स इनिबिन के बारे में। अगर इसके बारे में और चाहिए आपको डिटेल्स पूरी हार्मोन से रिलेटेड तो आपने अलग से इसका वीडियो बनाएंगे। और फ्रेंड्स इनिबिन जो होता है इसके बारे में जो है ये कब बनता है, कैसे, ये क्या है, सिर्टोली सेल होती है मेल के अंदर फ्रेंड्स इनिबिन होता है, ये सिर्टोली सेल से सीक्रेट होता है। सिर्टोली सेल आपने नाम सुना होगा मेल के अंदर। और जो फीमेल होती है उसके अंदर यह ये ग्रेनुलोसा सेल्स होती है, उससे सीक्रेट होता है। फीमेल के अंदर होता है ग्रेनुलोसा और मेल के अंदर होता है सिर्टोली सेल, यहाँ से ये सीक्रेट होता है इनिबिन। और दो टाइप्स के होते हैं, मोस्टली कॉर्पस ल्यूटियम से जो बी इनिबिन सीक्रेट होता है और इनिबिन ए होता है, ये सीक्रेट होता है फ्रेंड्स। किससे सीक्रेट होता है, ये अपने जो है प्राइमरी प्रोडक्ट होता है जो कॉर्पस ल्यूटियम से सीक्रेट होता है। ओके फ्रेंड्स, और बी जो होता है वो होता है ओवेरियन से। ओके फ्रेंड, चलिए बात करते हैं अब सेकंड लीडिंग सेल के बारे में। लीडिंग सेल्स क्या होती है, नॉन एज, इसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल। इसको लीडिंग सेल को इंटरस्टिशियल सेल्स भी बोलते हैं फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, और ये होती क्या है, जो सेमिनिफेरस ट्यूबल्स होती है, सेमिनिफेरस ट्यूबल्स होती है फ्रेंड्स, होती क्या है, टेस्टिस के अंदर होती है। अभी आपको बताते हैं, जैसे ऐसे करके फ्रेंड्स टेस्टिस होता है, इसके अंदर ऐसे ऐसे करके स्ट्रक्चर होती है जो सेमिनिफेरस ट्यूबल्स होती है। और जो सेमिनिफेरस ट्यूबल्स होती है फ्रेंड्स ऐसे करके, इसके अंदर इंटरस्टिशियल सेल यानी लीडिंग सेल्स होती है, जो कि यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन्स है इसका प्रोडक्शन करवाती है टेस्टिस के अंदर। तो लीडिंग सेल का मोस्टली रोल होता है friends production of testosterone in the presence of luteinizing hormone, LH hormone की प्रेजेंस के अंदर जो टेस्टोस्टेरोन है वो प्रोड्यूस होता है। होता कहाँ है, टेस्टिस के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूबल्स होती है उसमें। ओके फ्रेंड, अब बात कर लेते हैं सरफेस एपिथेलियम। सरफेस एपिथेलियम से पता चलता है फ्रेंड्स, सरफेस यानी ऊपरी है, एपिथेलियम जो लेयर होती है टिश्यूज की। तो फ्रेंड्स सरफेस एपिथेलियम होती है, ये कवरिंग होती है, covering outer layer of body organ and that covering the ovary. अगर ये ओवरी को कवर कर रहा है सरफेस एपिथेलियम, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ अपन जो है जेनिटल इसके बारे में बात करें तो अपने नॉर्मल बॉडी जो आउटर पार्ट होता है उसके बारे में नहीं कर रहे, जो ओवरी को कवर कर रहा है वो होती है फ्रेंड्स, उसको बोलते हैं जर्मिनल एपिथेलियम बोलते हैं फ्रेंड्स, जर्मिनल एपिथेलियम बोलते हैं अगर वो ओवरी को कवर कर रहा है। और ये जो लेयर होती है इसको मोस्टली जिस नाम से जानते हैं जो कवर करती है वो होती है simple squamous cuboidal epithelium cells. Simple squamous cuboidal epithelium cells जो होती है ओवरी, ओवरी को कवर करती है। ओके, आप बात करते हैं स्टोमा के बारे में। स्टोमा एक सेल होती है फ्रेंड जो कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है, कनेक्टिव टिश्यू सेल्स होती है, और जो एनी ऑर्गन्स होते हैं जैसे यूट्राइन है, म्यूकोजा है, उसको ये प्रोटेक्ट करवाता है। ओके फ्रेंड, चलिए बात कर लेते हैं अब क्वेश्चन नंबर एट की। सॉरी क्वेश्चन नंबर एट है friends, the genetic material deoxyribose nucleic acid is contain in. DNA जो होता है फ्रेंड्स उसका जेनेटिक मटेरियल होता है वो कहाँ कंटेन होता है? Option A nucleus, option B chromosome, option C chromatin, option D nucleoli. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जाता है न्यूक्लियोलस के अंदर है डीएनए कंटेंट होता है। ओके फ्रेंड्स, चलिए बात कर देते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन है friends, disposal of expired and cytotoxic drugs is. आपने सुना होगा फ्रेंड्स, बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, साइटोटॉक्सिक है, एक्सपायरी डेट की जो ड्रग्स है इसको किसके अंदर डिस्कार्ड करते हैं? तो इसके अंदर फ्रेंड्स अपने yellow, red, blue, white, black ऐसा करके जो बीन होते हैं, डस्ट होते हैं, डस्ट बीन होते हैं, बैग होते हैं, उसके कलर दिए हैं, पर यहाँ पे वो नहीं है। तो इसके आंसर की अगर बात करते हैं उससे पहले अपना ऑप्शन देते हैं। ऑप्शन ए है separate landfill disposal, option B है म्युनिसिपल वेस्ट, ऑप्शन सी है केमिकल ट्रीटमेंट, ऑप्शन डी है ऑटोक्लेविंग। तो डिस्पोज करना है friends expired and cytotoxic drugs को, तो इसका राइट आंसर जाता है ऑप्शन ए, ये कर, क्या करता है, सेपरेट लैंडफिल डिस्पोजल इसका करवाते हैं, सेपरेट लैंडफिल डिस्पोजल ही इसका करवाते हैं। साइटोटॉक्सिक ड्रग्स और एक्सपायरी डेट की जो ड्रग्स होती है उसका। ओके फ्रेंड, अभी इसके बारे में थोड़ा सा और देखते हैं कि इसको जो डस्टबिन वगैरह अपन डालते हैं उसके अंदर इसका क्या रोल होता है, कैसे डालते हैं। तो फ्रेंड्स अब डस्टबिन होते हैं चार कलर के, येलो, रेड, ब्लू और व्हाइट। अब नॉर्मली अपन थोड़ा थोड़ा बेसिकली फास्ट फास्ट बोल रहे हैं, आप ध्यान रखना। येलो कलर का जो बिन होता है, डस्टबिन होता है, उसके अंदर क्या करते हैं फ्रेंड्स, बॉडी पार्ट डालते हैं और इन्फेक्शियस जो मटेरियल होता है, कंटेन होता है, जैसे ड्रेसिंग है, इन्फेक्टेड इन्फेक्टेड वुंड की जो ड्रेसिंग है, उसकी कवरिंग है, उसकी जो बैंडेज है उसको डालते हैं। और एक्सपायरी और साइटोटॉक्सिक ड्रग्स है इसको डालते हैं येलो के अंदर। फ्रेंड्स याद रखना है, येलो के अंदर एक्सपायरी डेट और साइटोटॉक्सिक ड्रग्स को येलो के अंदर ही डालते हैं। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आप हो सकता है इसको नहीं पता है तो नोट कर सकते हो। ओके फ्रेंड, ये हो गया येलो के बारे में। इसके बारे में फ्रेंड्स बीएमडब्ल्यू बायोमेडिकल वेस्ट से रिलेटेड अपन अलग से एक वीडियो बनाएंगे, बेसिकली आपको थोड़ा थोड़ा इंट्रो करवा देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं रेड कलर का जो बिन होता है उसके बारे में। रेड कलर में क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें रीयूजेबल जो प्लास्टिक का रबर का जो ट्यूबिंग वगैरह होती है उसको यूज में लेते हैं। रीयूजेबल जो होती है जिसको अपन दोबारा यूज कर सकते हैं, नॉन इन्फेक्शियस होता है फ्रेंड्स रेड के अंदर। ओके फ्रेंड, अब बात कर लेते हैं ब्लू की। ब्लू के अंदर क्या होता है फ्रेंड्स जी, इसमें है ग्लास जो होता है, ब्रोक ग्लास होता है, जैसे एम्पुल है, वाइल है, ये टूट गया है या ये नॉर्मल है, उसको ब्लू के अंदर अपन डिस्कार्ड करते हैं। और अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स व्हाइट की। व्हाइट में क्या होता है, शार्प जो वेस्ट होता है, शार्प में क्या आता है फ्रेंड्स, नीडल आती है और अपने ब्लेड आती है, ये जो है ये डिस्कार्ड करेंगे व्हाइट के अंदर। और friends according to new rules of BMW biomedical waste का जो नया रूल्स आया था उसके हिसाब से है मोस्टली चार येलो, रेड, ब्लू और व्हाइट ही अपन जो है कंटेनर यूज में लेते हैं, ब्लैक वाला हटा दिया गया है। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो गया अपना नॉर्मली इसके बारे में डाटा। ओके, अब बात कर लेते हैं last and final question of this video, question number ten, which of the following technique are example of non therapeutic communication. Friends कौन सी टेक्निक है जो नॉन थेरेपेटिक कम्युनिकेशन के अंदर आती है? थेरेपेटिक होता है फ्रेंड्स, एक तो एक तो होता है नॉन थेरेपेटिक, जैसे एग्जांपल जैसे पेशेंट है और nursing officer है, वो कम्युनिकेट कर रहा है पेशेंट को क्योर करने के लिए, उसकी कंडीशन का फाइंड आउट करने के लिए, तो वो होता है फ्रेंड्स थेरेपेटिक कम्युनिकेशन होता है। तो इसके अंदर एग्जाम्पल दे रखा है नॉन थेरेपेटिक कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल इसमें से कौन सा है? Option A giving advice, B focusing और सी पैराफ्रेजिंग, डी रेस्टिटिंग। तो फ्रेंड्स इसमें गिविंग एडवाइस जो होता है, जो ज्ञान दे रहा है फोकट का, ये अपने नॉन थेरेपेटिक कम्युनिकेशन के अंदर आता है। इसका answer A is right answer. Okay friend, तो ये थे टेन आज के क्वेश्चन। कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स के अंदर आप कमेंट करें और वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलें, ताकि हमें इसी वजह से मोटिवेशन मिलता है। आप लाइक करते हो, कमेंट करते हो, सब्सक्राइब करते हो तो मुझे लगता है मेरे वीडियो आगे बंदों जो है उनको पसंद आ रहे हैं।
मेरे फ्यूचर nursing officer को पता है कि हाँ भाई अच्छे वीडियो बन रहे हैं तो वो ये सब कर रहे हैं, तो मैं और मोटिवेट होकर इससे भी बढ़िया वीडियो लेके आने की कोशिश करता हूँ। तो फ्रेंड्स आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे का क्वेश्चन रखा है, इसका आंसर मैं कल जो वीडियो आएगा उसके से पहले बता दूंगा। और आप अगर कमेंट बॉक्स के अंदर मेरे इसका आंसर देते हैं तो कमेंट बॉक्स के अंदर मैं तुरंत इसका रिप्लाई करूंगा आपको। तो फ्रेंड्स आपके लिए क्वेश्चन है, intrinsic factor, intrinsic factor is secreted by, intrinsic factor किसके द्वारा सिक्रेट होता है? Option A B cell, option C chief cell, option C parietal cell, option D है म्यूकस सेल। फ्रेंड्स कमेंट आपको जरूर करना है क्योंकि अभी एक बार आप पढ़ोगे, ये हो गया एक मेरे को आ, आप कमेंट करोगे, सेकंड टाइम हो गया मैं आपको रिप्लाई करूंगा, थर्ड टाइम हो गया, ऐसे करके तीन चार बार आपका रिकॉल आ जाएगा, आपको चांस नहीं बचता कि फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आप कभी भी बोल सकते हैं। आप सोच सकता है कि ईजी क्वेश्चन हो तो यार इसका तो क्या आंसर देना, ये तो मेरे को पता है। फ्रेंड्स फिर भी जो ईजी होता है कोई दिक्कत नहीं है, ईजी वाले क्वेश्चन में अपने मात खाते हैं, कंफ्यूज होते हैं, जो रिपीट जितना हो रहा है उतना करने में ही भलाई होती है। ओके फ्रेंड, तो कैसा लगा हमारा वीडियो? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you, good bye, God bless you and best of luck my future nursing officer. Thank you.